लकडगंज थाना शेत में कुछ अपराधियों ने एक होटल वेवसाई से हफ्ता मांगा पैसे नहीं देने पर धमका कर चले गए उन्हें समझाने का प्रयास करने पर मारपीट की कुछ समय बाद तलवारे लेकर आरूपियों की गैंग ने होटल में धावा बोला और चम का त दर्च की गई है पुलस ने जाच कर दो आरूपियों को पुलस नहरासत में लिया है हफ्ता नहीं देने पर गुंडों ने एक रस्चुरेंट में तोड़ फोड करके उसके मालिक को जखमी कर दिया यह वारदात वर्दमान नगर के वैशनो देवी चौक पर हुई पुलस न मुफ्त में भोजन की मांग करते हैं वे 12 फरवरी की दुपहर वैशनो देवी चौक इस्तित दिले पर रहडा के इंदोर नमकीन में आए रहडा अपने भाईयों के साथ दुकान में मौचूद थे अपराधियों ने पुलाव खाने के बाद पावभाजी मांगी इसके रहडा ने अपराधियों से पैसे देने को कहा दोनों ने रहडा से 10,000 रुपे की मांग की रहडा द्वारा रुपे देने से इंकार करने पर दोनों धमकी देकर चले गए रहडा कुछ देर बाद दोनों को समझाने के लिए हीवरी नगर के महडा कॉलोनी में गए वहाँ अ दोनदार 22 रोजी तकरारदार नामे दिलिप रोडा तेशे इंदोन नम्किन च वश्नों देगी चावका दुकान है तेचा दुकानात काही दोंती निशम आले आणी ते शांगित लेकी आमाला आपता लागेल आण नाही तर तु इथा बिजनेस करू शकत नाही तेनी मनाई क गटनास चली आमचे डिबी पत्तक गेले तेथे एक आरोपी पुर्वीच पोड़ून गेला होता एक आरोपी आमी ताबयाद घेतला लगेश तेचा पाठलाक करून तेचा घरून तेला दुसरे आरोपी लाँ शुद्दा अंडला त्या पेकी एक आरोपी चा नाव अनु खंड़नी आनी धंकी देने आनी अनाधिक पुरूत्पानी प्रवेश करने या विवीद कलमानों गुनानों दसुन दुन्नी आरोपी अटकाय आनी पिसी आरमद वेक तीसरे आरोपी चा शुद्द शुरू आहे तेचा वर शुद्दा पुडिल कारवे करने दिए आरोपियों द्वारा पहले भी इस तरह का क्रत्य किये जाने से रोहला ने खटना की लकडगंच थाने में शिकायत दरच कराई पुलिस ने हफ्ता वसूली मारपी धमकाने और हत्या निरोधक कानून के तहत मामला दरच कर आरोपियों को गरफतार किया है आरोपियों की गहराई से जाज किये जाने पर कई मामले सामने आ सकते हैं यहां कारवाई डीबी पथक के सारंग राउत और महेश जादव समित अन्य पुलिस कर्मियों द्वारा की गई क्यामरा परसन अखिलेश भारत द्वाज के साच शितीचा देश्मुग BCN नाकपुर